हेलो एवरिवन, वेलकम टो कुईजर बुक, कुईजर बुक में आप सभी लोगों का स्वागत है आज के इस सेसन में हम यूपी ट्रपल सी पैट के लिए इस्टैटिक जीके के इंपॉर्टेंट कोशन्स को सॉल्फ कराएंगे यह इस सीरीज का सेकेंड सेट है तो चलिए इस सेसन को स्टार्ट करते है पहला कोशन है कुमार संभव की रचाईता कौन है आप्शन्स है बरा महीर, कालीदास, आरे भट या ब्रहम गुप्त तो इस कोशन का सही आंसर हो जाएगा कालीदास आगा खां कप किस खेल से संबंदित है आप्शन्स है हौकी, टैनिस, बैडमिंटन या फुटबॉल तो इस कोशन का सही आंसर हो जाएगा हौकी आप्शन्स बांदिपूर अभ्यारण किस राज्य में इस्थित है आप्शन्स हैं करनाटक, जारखंड, बिहार या गुजरात तो इस कोशन्स का सही आंसर हो जाएगा करनाटक नेक्स्ट कोशन्स दीन ए इलाही ना धर्म किस मुगल सासक ने चलाया था आप्शन्स हैं बहादुर सह, अकवर, बावर या जहांगीर तो इस कोशन्स का सही आंसर हो जाएगा अकवर और कब चलाया था पंदरा सो बयासी में नेक्स्ट कोशन्स भारत का राश्ट्रिय फल क्या है आप्शन्स हैं आम, सेब, हनार या जामुन तो इसका सही आंसर क्या होगा आम नेक्स्ट कोशन्स थार, मरुस्थल, भारत और डेस, देस में फैला हुआ है आप्शन्स हैं बांगला देस, चीन, पाकिस्तान या भूटान तो इस कोशन्स का सही आंसर हो जाएगा पाकिस्तान नेक्स्ट कोशन्स भारत में पहली रेल-गाड़ी किस वर्श चलाई गई थी आप्शन्स हैं 1874, 1851, 1853 या 1912 तो इसका सही आंसर क्या होगा, 1853 नेक्स्ट कोशन्स दुनिया का सबसे ऊचा पर्वत का नाम क्या है Options है Mount Everest, कंचंग जंगा, केटू या धौलगीरी तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Mount Everest Next question किस भारती राज़ी की राजभासा अंग्रेजी है? Options है मडिपूर, असम, करनाटक या नागलेंड तो इसका सही आंसर क्या होगा? नागलेंड Next question रैवीज टीका की खोज किस ने किया था? Options है Edward, Jenner, Louis Pasteur, John Harrison या Gottlieb Demler तो इसका सही आंसर हो जाएगा? Louis Pasteur और Louis Pasteur ने या खोज कब की थी? 6 जुलाई 1885 को Next question किस मिट्टी को रेगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है? Options हैं लाल मिट्टी, काली मिट्टी, लेटेराइड मिट्टी या जलोर मिट्टी? तो इस question का सही आंसर हो जाएगा काली मिट्टी काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है Next question भारत के कितने पृतिशत छेतरफल पर खेती होती है? Options है 40%, 60%, 51% या 30% तो इसका सही आंसर हो जाएगा 51% Next question बीहु किस राजी की प्रशिद तिवहार है? Options है करनाटक, असम, तमिलांडू या सिक्केम तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? असम असम का यह प्रशिद तिवहार है Next question लोसांग उत्सब कहां मनाया जाता है? Options है असम, सिक्केम, तमिलांडू या केरल तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सिक्केम Next question यह 39 question रिपीट हो गया है तो चलिए देख लेते हैं एक बार लोसांग उत्सब कहां मनाया जाता है? तो यह उत्सब मनाया जाता है सिक्केम में Next question गंगोत्री राष्ट्रिय उत्यान किस राज्य में इस्तित है? Options है गुजरात, राजस्थान, उत्राखंड या हिमान्चल प्रदेश तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? उत्राखंड Next question गंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? Options है दो जन्वरी, दो अप्रेल, दो जुलाई या दो दिसंबर तो इसका सही आंसर हो जाएगा दो दिसंबर को Next question है भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? Options है अरुनाचल प्रदेश, मेखाले, तमिलनांडू या जारकंड तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? अरुनाचल प्रदेश अरुनाचल प्रदेश में सबसे पहले सूर्य की किर्ने दिखाई देती है Next question पानी पत का दुतिय युद्ध कब लड़ा गया था? Options है 1756 1432 1522 या 1556 तो इस question का सही आंसर हो जाएगा 1556 यह युद्ध हेमू और अकवर की सेना के बीच हुआएगा था Next question कौन सी नदी भारत या दुनिया की सबसे बड़ी नदी दुईब बनाती है Options है ब्रह्म पुत्र नदी गंगा नदी भागी रथी नदी या कावेरी नदी तो इसका सही आंसर हो जाएगा ब्रह्म पुत्र नदी यह भारत और दुनिया दोनों का सबसे बड़ा नदी दुईब बनाती है Next question सफेद सोना के नाम से किसे जाना जाता है Options है चावल कपास कोईला या पेट्रोल तो इसकोशन का सही आंसर हो जाएगा कपास इसको सफेद सोने की नाम से भी जाना जाता है Next question भारत में डाक बिवाग की स्थापना किस वर्स में की गई थी Options है अठारसो पेटालिस अठारासो चववण अठारासो सततर या उनिस सो एकत्यस तो इसका सही आंसर हो जाएगा अठारासो चववण और किस दिन ये स्थापना होई थी एक अक्टूवर को एक अक्टूवर उनेस अठारासो चववण Next question भारत के परमाडु उर्जा आयोग की इस्थापना कब की गई थे। उप्शन्स हैं 1948, 1951, 1955 या 1958 तो इसका सही आंसर हो जाएगा। उन्निस सो फड़तालिस नेक्स्ट कोश्चिन मधु बनी चित्रकला का संबंद किस राज्य से है। उप्शन्स हैं बिहार, उत्तरप्रदेश, राजस्थान या जारखंड तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। बिहार बिहार जो है वो मधु बनी चित्रकला से संबंद है। नेक्स्ट कोश्चिन अच्ट ध्याई की रचनाकार कौन है। उप्शन्स हैं विश्णु सर्मा, पाडिनी, कालिदास या चारख्य तो इसका सही आंसर क्या होगा। पाडिनी इसमें आठ अध्याई होते हैं और प्रतेक अध्याई में चार पद होते हैं और प्रतेक पद में 38 से 220 तक सूत्र होते हैं। आगरा किस नदी के किनारे बसाएं। आप्शन्स हैं नर्मदा, गोमती, यमुना या वेतवा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा यमुना। आप्शन्स हैं पंच तंत्र ग्रंत के रचैता कौन हैं। आप्शन्स हैं सोमदेव, विश्णु सर्मा, काली दास या कौटिल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विश्णु सर्मा। नेक्स्ट कोश्चन। सौ की नई नोट पर पीछे की ओर किस की चित्र है। आप्शन्स हैं साची का इस्तूप, हमपी, रानी की वाव या लाल किला। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रानी की वाव। तो इसका सही आंसर हो जाएगा रानी की वाव। नेक्स्ट कोश्चन। गीत गुविंद पुस्तक के रचैता कौन है। आप्शन्स हैं पाडिनी, बरामीर, वीरसेन या जैदेव। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जैदेव। नेक्स्ट कोश्चन। एफिल टावर किस देश में इस्तित है। आप्शन्स हैं कनाडा, फ्रांस, इटली या मेक्सिको। तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रांस। नेक्स्ट कोश्चन। दोसों के नोट पर पीछे की और किसकी आकरती बनी हुई है। अभी जैसे कि हम लोगों ने बताया था आपको दोसों के नोट के पीछे किसकी बनी हुई है। सांची का इस्तूप बना हुआ है। नेक्स्ट कोश्चन। प्रशित कवी सूर्दास का जन्म कहां हुआ था। आप्शन्स हैं महेंद्रगर्ड, पंचुकुला, फरीदावाद या यमना नगर। तो इसका सही अंसर क्या हो जाएगा। फरीदावाद। नेक्स्ट कोश्चन। नवजात सिसू को BCG का टी का कब दिया जाता है। आप्शन्स हैं जन्म के तुरंत बाद 48 घंटे के बीतर, एक महीने के बीतर या छे महीने के बाद। तो इसकोश्चन का अंसर क्या हो जाएगा। 48 घंटे के बीतर। नेक्स्ट कोश्चन विश्व स्वास्थे दिवस यानि World Health Day कब मनाया जाता है। आप्शन्स हैं 7 अप्रेल, 5 जन्वरी, 3 जुलाई, या 26 मई तो इसका सही अंसर हो जाएगा 7 अप्रेल और इस बार की थीम क्या है। अवर प्लैनेट, अवर हैल्थ नेक्स्ट कोश्चन उच्च रक्त चाप की अवस्था को क्या कहा जाता है। आप्शन्स हैं हाइपर्टेंशन, डिस्पेपसिया, या नियोमोनिया या इनमे से कोई नहीं। तो इसका सही अंसर हो जाएगा हाइपर्टेंशन। नेक्स्ट कोश्चन कुम्ब मिला कितने वर्स बाद लगता है। आप्शन्स हैं दो वर्स, 6 वर्स, 3 वर्स या 12 वर्स तो इसका सही अंसर हो जाएगा तीन वर्स तीन वर्स बाद या मिला लगता है। नेक्स्ट कोश्चन ब्रम समाज की प्रत्थम बिवाजन कब हुआ था। तो इसका सही अंसर हो जाएगा अठारा सो सरसट में नेक्श्ट कोश्चन इवराहिम लोदी का मकवरा इस्थित है ओप्शन सें पानीपत, रेवाडी, गुडगाओं या यमनानगर तो इसका सही अंसर हो जाएगा पानीपत और पानिपत कहां पर है हरियाडा में नेक्स्ट कोश्चन पश्चिम बंगाल की राजधानी डैस है ओप्शन्स है हावडा, कोलकाता, दीघा या दिसपुर तो इसका सही अंसर हो जाएगा कोलकाता नेक्स्ट कोश्चन वायो मंदल की सबसे निचली परत क्या है ओप्शन्स है ट्रोपोइस्फेर, इस्ट्रेटोइस्पेर, मेसोइस्पेर या एक्सोइस्पेर तो इसका सही अंसर हो जाएगा ट्रोपोइस्पेर नेक्स्ट कोश्चन सबसे अच्छा कोईला कौन सा है options हैं anthracite, lignanite, peat या bituminus तो इसका सही answer हो जाएगा anthracite जो anthracite koila होता है यह सबसे अच्छा होता है next question विश्व का सबसे बड़ा धुईप का नाम क्या है options है बोर्नेव, सुमात्रा, ग्रीन लेंड या बफीन आईलेंड तो इस question का सही answer हो जाएगा greenland next question विश्व में सबसे लंबी तट रेखा किस देश की है options है कनाडा, भारत, चीन या रूस तो इसका सही answer हो जाएगा कनाडा next question विश्व का विश्व की प्रथम महिला प्रधान मंतरी कौन है सिरी मावो भंडार नायक, इंद्रा गांदी या खेलेडा जिया तो इसका सही answer हो जाएगा सिरी मावो भंडार नायक next question कुमार संभव की रचैता कौन है options है बरामिर, कालिदास, आर्यभट या ब्रह्मुगुप्त तो इसका सही answer हो जाएगा कालिदास next question राश्ट्रिय विज्यान दिवस यानि National Science Day कब मनाया जाता है options है चार मार्च, पंदरे दिसंबर, ग्यारे जन्वरी या 28 फर्वरी तो इसका सही answer हो जाएगा 28 फर्वरी और इस बार की theme क्या है Integrated Approach in Science and Technology for Sustainable Future next question कालिदास किसके सासन काल में थे options है स्री गुप्त, समुद्र गुप्त, चंद्र गुप्त, दुतिव या समराट असोक तो इसका सही answer हो जाएगा चंद्र गुप्त, दुतिव next question रामायर के लेखक कौन है options है कौटिल, वालमी की, बेद बयास या कालिदास तो इसका सही answer हो जाएगा बालमी की, और महावारत के बेद बयास next question भारत की कौन सी राज्य की सीमा सिक्किम के साथ लगी हुई है options है आंद्र प्रदेश, उडीसा, जारखंड या पश्चिम बंगाल तो इसका answer हो जाएगा पश्चिम बंगाल next question और यही last भी है लोहपुरुस के नाम से कौन जाने जाते है नेता जी सुभाष चंद्र बोस जवारलाल नहरू महात्मा गांदी या सरदार बल्लब भाई पटेल तो इसका सही answer हो जाएगा सरदार बल्लब भाई पटेल जवार महात्मा गांदी को पापु के नाम से बुलाया जाता था नेता जी सुभाष चंद्र बोस तो इसका सही answer क्या हो जाएगा सरदार बल्लब भाई पटेल लोह पुरुस से सरदार बल्लब भाई पटेल को बुलाया जाता था तो फ्रेंड्स आज का सेसन यहीं कम्पलीट होता है आप सभी लोग इस सेसन को लाइक अंड शेयर जरूर करें यह सेसन आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा थैंक यू फ्रेंड्स